हेलो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, अब हम एनालिसिस करेंगे bank nifty का। यहाँ पे आपको 15 मिनट का टाइम फ्रेम दिखाई दे रहा है। दोस्तों, निफ्टी 50 के एनालिसिस की वीडियो मैं आपको प्रोवाइड करा चुका हूँ, जो कि आप हमारे चैनल पे जाके देख सकते हैं। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ हम डिस्कशन करेंगे bank nifty के बारे में। अगर आप निफ्टी 50 की वीडियो देखना चाहते हैं तो जाके आप देख सकते हैं। bank nifty में हमारी कल के लिए क्या स्ट्रेटेजी रहेगी उसका यहाँ पे डिटेल में डिस्कशन होने, होने वाला है। यहाँ पे आप देखेंगे अगर, अगर हम ट्वेंटी फर्स्ट का ऑब्जर्वेशन करें, यानी कि आज का ऑब्जर्वेशन करें, तो आप देखेंगे हमें यहाँ पे रेजिस्टेंस दिखाई दिया है। और ये रेजिस्टेंस क्या है? ये रेजिस्टेंस जो 20 का हाई बना था, यहाँ पे जो रेजिस्टेंस जोन बना था, उसी में ही मार्केट ने ये रेजिस्टेंस दिखाया है। तो यहाँ से दो पॉसिबिलिटी हो सकती थी, या तो मार्केट यहाँ से गिरावट दिखा सकता था, और अगर गिरावट दिखाता तो हमें सेलिंग अपॉर्चुनिटी मिलती, लेकिन मार्केट ने इसका ब्रेकआउट दिया। और जब भी किसी रेजिस्टेंस जोन का, जो कि एक मजबूत रेजिस्टेंस जोन है, उसका ब्रेकआउट मिलता है तो आपको बाइंग अपॉर्चुनिटी मिलती है। तो यहाँ पे आप देखेंगे 150 प्लस पॉइंट का मोमेंटम आपको यहाँ पे देखने को मिला है। जिस जिसने इस अपॉर्चुनिटी को ग्रैब किया और प्रॉफिट बनाया वो मुझे कमेंट करके जरूर बताएगा। तो यहाँ पे हमने क्या देखा, मार्केट ने फिर एक रेजिस्टेंस जोन में रेजिस्टेंस की तरह एक्ट किया, जो कि आप देखेंगे 36,300 वाला जोन है, जहां पे मार्केट ने रेजिस्टेंस की तरह एक्ट किया और वहां से गिरावट दिखाई। यहाँ पे भी एक चीज नोटिस करो, अगर आपने ध्यान से नोटिस करी होगी, मैंने आपको क्या कहा है, जब जब साइडवेज मोमेंटम आएगा ट्रेडिंग को अवॉइड करो उस सिचुएशन पे। साथ ही साथ पॉसिबिलिटी ये हो जाएगी कि साइडवेज मोमेंटम में जो हमने आपको चार पैटर्न बताए हुए हैं, चारों पैटर्न्स में से कोई सा ना कोई सा पैटर्न आपको बनता हुआ नजर आ जाएगा। चार पैटर्न कौन से हमारे, ट्रायंगल वाले पैटर्न, साथ ही साथ ट्रेंड लाइन से मिलके बने पैटर्न और पैरेलल लाइन से मिलके बने पैटर्न। तो आप यहाँ पे देखेंगे तो हमें अपना पैरेलल वाला पैटर्न नजर आ रहा है। काफी साइडवेज मोमेंटम मार्केट ने दिखाया, क्योंकि हर एक कैंडल 15 मिनट की है। यहाँ पे आप देखेंगे हमने 15 मिनट का टाइम फ्रेम सेलेक्ट कर रखा है। तो हमें इंतजार करना था, या तो इसका ब्रेकआउट मिल जाता तो हमें फिर से एक बाइंग अपॉर्चुनिटी मिलती, या एक ब्रेकडाउन मिल जाए तो हमें सेलिंग अपॉर्चुनिटी मिलेगी। तो यहाँ पे मार्केट ने ब्रेकडाउन दिया है और आपको अच्छी खासी सेलिंग अपॉर्चुनिटी यहाँ पे मिली है। आपको क्लियर क्लियर 100 प्लस पॉइंट का मोमेंटम मार्केट में देखने को मिला है। ये चीज आपको यहाँ पे साफ-साफ दिखाई दे रही है कि नहीं? किस किसने इस पैटर्न को देखा था वो भी मुझे कमेंट करके जरूर बताइए। अभी मैं आपको एक और इंटरेस्टिंग चीज दिखाने वाला हूं जो कल के लिए आपको ध्यान रखना है। ये तो हमने ऑब्जर्वेशन किया कि आज क्या हुआ, कल क्या होने वाला है उसे ध्यान से समझो। यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखेंगे एक और पैटर्न नजर आ रहा है। किस किसने ये पैटर्न देखा? दरअसल आज यहाँ पे बहुत सारे पैटर्न नजर आए, तो मैंने आपको सारे एक एक करके दिखा दिए। ये पैटर्न मेन होने वाला है कल के लिए। यहाँ पे आप क्या देख रहे हैं, जो हमारे चार पैटर्न्स हैं उनमें से जो ये ट्रायंगल वाला पैटर्न है, ये वाला पैटर्न हमें यहाँ पे नजर आ रहा है।
ऊपर आप साफ साफ देख सकते हैं रेजिस्टेंस, नीचे आप साफ साफ देख सकते हैं सपोर्ट, और मार्केट ने एक फॉर्म, एक रेंज बना ली है। दूसरा यहाँ पे क्या हो रहा है, ये रेंज नैरो होती जा रही है और मैंने आपके लिए कहा है बस हमें नजरें गड़ाई रखनी होती है, जितना ये नैरो होता जाएगा उतने ही इसके चांसेस बढ़ जाएंगे, या तो ब्रेकआउट मिल जाए या फिर ब्रेकडाउन मिल जाए। दोनों ही सिचुएशन पे आपको रेडी रहना है। अगर ब्रेकआउट मिल गया तो हमें बाइंग अपॉर्चुनिटीज मार्केट में देखने को मिलेगी, अगर इसका ब्रेकडाउन मिल गया तो आपको सेलिंग अपॉर्चुनिटीज मार्केट में देखने को मिलेगी। अब यहाँ पे ध्यान से समझो, कभी-कभी ये पैटर्न्स फेल भी हो जाते हैं। क्या होता है, मान लो मार्केट ने इसका ब्रेकआउट दे दिया और वॉल्यूम अच्छा खासा नहीं रहा तो आपको ट्रेडिंग नहीं करनी है, क्योंकि एक तरीके से ट्रैप क्रिएट करता है। आपको दिखाएगा कि ब्रेकआउट दे दिया और फिर मार्केट नीचे गिरना शुरू हो जाएगा और एक नेगेटिव मोमेंटम दिखा देगा। या फिर कई बार सिचुएशन क्या होती है कि मार्केट इसका ब्रेकडाउन दे दिया, चलो ब्रेकडाउन दे दिया और वॉल्यूम अच्छा खासा ना रहा तब भी ट्रेडिंग नहीं करनी है। जिस भी तरफ मार्केट मोमेंटम करेगा आपको देखना है वॉल्यूम है कि नहीं। अगर वॉल्यूम नहीं है तो गलती से भी पोजीशन बना के मत बैठ जाना, वो एक ट्रैप हो सकता है। यहाँ पे क्या देखेंगे, मार्केट फिर सपोर्ट लेगा और फिर आपको एक पॉजिटिव मोमेंटम दिखाना शुरू कर देगा। तो इसलिए पहले आपको भले ही आपको ब्रेकआउट मिले या ब्रेकडाउन मिले, आपकी एक नजर वॉल्यूम पे भी होनी चाहिए। और काफी लोगों को वॉल्यूम नहीं पता लगता, इंडिकेटर्स में जाइए, वॉल्यूम इंडिकेटर पे क्लिक कीजिए, आपको वॉल्यूम दिख जाएगा, इंडेक्स पे नहीं दिखाई देगा। आपको इनके फ्यूचर लगाने हैं, bank nifty का भी फ्यूचर लगाइए और निफ्टी 50 का भी फ्यूचर लगाइए, वहां पे आपको वॉल्यूम दिखाई दे जाएगा। अब यहाँ पे आगे बढ़ते हैं, बेफिक्र रहिए, अगर ब्रेकआउट मिला तो ऊपर की तरफ क्या टारगेट रहेंगे हम आगे डिस्कस करेंगे, अगर ब्रेकडाउन मिला तो नीचे की तरफ क्या टारगेट रहेंगे वो भी हम आगे डिस्कस करने वाले हैं। फिलहाल आपको ये पैटर्न दिखाई दिया कि नहीं, जिस जिसको दिखाई दिया कमेंट करके मुझे जरूर बताएगा। यहाँ पे आगे बढ़ते हैं, आगे हम क्या देखेंगे, इस लेवल को समझो। कल हमने आपके लिए एक लेवल का डिस्कशन किया था जो था 36,000 और आज आपको 36,000 का ब्रेकआउट मिल चुका है। हालांकि अभी भी मार्केट एक रेजिस्टेंस जोन में है, क्योंकि आप देखेंगे इसी रेजिस्टेंस जोन में हमें मई में भी गिरावट देखने को मिली थी, पर लेकिन हम क्या एज्यूम कर रहे हैं, अगर मार्केट इसी तरीके से पॉजिटिव मोमेंटम दिखाता रहा तो अगला जो रेजिस्टेंस हमारा बनने वाला है वो 37,000 के जोन वाला बनने वाला है। यहाँ पे आप ऑब्जर्व करेंगे अप्रैल में देखो कितना अच्छा खासा रेजिस्टेंस देखने को मिला था। उससे पहले पूरे मार्च में देखो, मार्च में यहाँ पे एक मजबूत रेजिस्टेंस हमें देखने को मिला था। फरवरी में देखेंगे आपको एक अच्छा खासा हमें सपोर्ट देखने को मिला था। जनवरी में आप देखेंगे आपको सपोर्ट देखने को मिला था। दिसंबर और नवंबर में आप देखिए आपको रेजिस्टेंस और सपोर्ट दोनों दिखाई दे रहे हैं। अक्टूबर में देखिए आपको सपोर्ट देखने को मिला था। सितंबर की बात करेंगे तो पहले मार्केट ने रेजिस्टेंस दिखाया था इसी जोन में, ब्रेकआउट देने के बाद मार्केट ने यहाँ पे आपको सपोर्ट दिखाया था। तो पहले तो हम समझते हैं कि मार्केट अभी भी हमारा एक रेजिस्टेंस जोन में है।
आपको इस चीज का ध्यान रखना है। पहली पॉसिबिलिटी तो ये रहेगी कि मार्केट यहीं पे ही रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करे और, और आपको एक गिरावट दिखाए। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं? मैंने आपको कल भी समझाया था कि मार्केट पॉजिटिव रहा, चलो पॉजिटिव रहा, चलो यहाँ पे भी पॉजिटिव रहा, यहाँ पे भी पॉजिटिव रहा। वन साइडेड कभी भी नहीं हो सकता, क्योंकि जो लोग बाइंग कर रहे हैं डेफिनेटली वे अपना प्रॉफिट भी बुक करेंगे। प्रॉफिट बुक करेंगे तो उन्हें सेल करना ही पड़ेगा और उस वजह से मार्केट में आपको गिरावट आएगी। मार्केट इस तरीके से चलता है, तो इस चीज का आपको ध्यान रख के चलना है। पर लेकिन फिर भी अगर आपको ब्रेकआउट मिला तो आपको पता है 37,000 हमारे लिए एक नया रेजिस्टेंस रहने वाला है। अब यहाँ पे कुछ लेवल का डिस्कशन कर लेते हैं जो कि हमें प्राइस एक्शन की मदद से यहाँ पे दिखाई दे रही है। अगर आपको गैप अप ओपनिंग देखने को मिलती है या फिर फ्लैट ओपनिंग देके मार्केट आपको पॉजिटिव मोमेंटम दिखाता है, इन दोनों ही सिचुएशन पे जो हमें रेजिस्टेंस नजर आ रहा है 36,400 पे हमें यहाँ पे रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा है। पहला रेजिस्टेंस हमारा यही रहने वाला है। अगर मार्केट ने आपको इसका ब्रेकआउट दिया, उस स्थिति में जो हम ना हमें अगला रेजिस्टेंस नजर आ रहा है, ये मैं आपको फिर से कहूंगा 37,000 को ही आपको अगला रेजिस्टेंस जो एक मजबूत रेजिस्टेंस के रूप में नजर आएगा उसे मान के चलना है। वहीं पे डिस्कशन करते हैं, अगर आपको गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिली या फिर फ्लैट ओपनिंग देके मार्केट ने आपको नेगेटिव मोमेंटम दिखाया, इन दोनों ही सिचुएशन पे जो हमें सपोर्ट नजर आ रहा है 36,000 पे नजर आ रहा है। पहले ये 36,000 हमारे लिए क्या बना हुआ था? रेजिस्टेंस बना हुआ था। और मैंने आपको बताया है अगर कोई रेजिस्टेंस जोन है उसका ब्रेकआउट मिलता है तो वो सपोर्ट की तरह एक्ट करता है। जितना मजबूत वो रेजिस्टेंस था, पॉसिबिलिटी है उतना ही मजबूत वो आपको सपोर्ट की तरह काम करता हुआ दिखाई देगा। अगर मार्केट ने इसका ब्रेकडाउन दे दिया, उसके बाद जो हमें यहाँ पे इस सपोर्ट नजर आ रहा है, ये 35,800 पे हमें यहाँ पे सपोर्ट देखने को मिल रहा है इस जोन में, या फिर क्लियर क्लियर आप कह सकते हैं कि मार्केट इस गैप को फिल करेगा और जो 19 का हाई है इसके ऊपर मार्केट आपको सपोर्ट लेता हुआ दिखाई देगा। समझ गए इस चीज को आप अच्छे तरीके से। यहाँ पे एक चीज और नोटिस करो, जहां पे 20 को मार्केट ने क्लोजिंग दी थी, 21 को मार्केट ने उसी जोन में सपोर्ट की तरह एक्ट करके आपको एक पॉजिटिव मोमेंटम दिखाया, तो ये एक मजबूत सपोर्ट हो सकता है। अगर मार्केट में गिरावट आए, पॉसिबिलिटी है मार्केट फिर से इस लो की रेस्पेक्ट करे। अगर इस लो का ब्रेकडाउन हो गया तो डेफिनेटली आपको नेगेटिव मोमेंटम मार्केट में देखने को मिलेगा। तो अगर शुरुआत से ही मार्केट नेगेटिव चलता है तो आपको इस सपोर्ट पे भी नजर, नजर रखनी है, यानी कि जो 20 का लो है और 21 का लो है, पॉसिबिलिटी देखो ये होती है कि आप यहाँ पे अपना प्रॉफिट बुक कर सकते हैं, पार्शियली प्रॉफिट बुक कर सकते हैं अगर आपने सेलिंग पोजीशन बनाई हुई है, या फिर इसका ब्रेकडाउन होता है तो आपको एक नई एंट्री की अपॉर्चुनिटी मिलती है, डिपेंडिंग वॉल्यूम अच्छा खासा हो, बाकी सारी चीजें आपके फेवर में हो, तो इस तरीके से आप अपनी ट्रेड को प्लान कर सकते हैं। अब सबसे इंटरेस्टिंग चीज का डिस्कशन करते हैं जो कि है हमारा नो ट्रेडिंग जोन, कहाँ पे हमें ट्रेडिंग नहीं करनी है।
यहाँ पे आप देखेंगे आपको दो रेड लाइन दिखाई दे रही है। नीचे लेवल लाइन की बात करेंगे 36,056 की है। वहीं अगर आप ऊपर लेवल लाइन की बात करेंगे 36,330 की है, जो कि आप देखेंगे ट्वेंटी फ़र्स्ट का हाई भी है। जब तक मार्केट आपको इस जोन में दिखाई देगा आपको मार्केट में कोई भी पोजीशन नहीं बनानी है, आपको मार्केट को जस्ट ऑब्जर्व करना है। अगर मिलता है आपको इसका ब्रेकडाउन प्राइस नीचे सस्टेन करता है तो आपको मिल सकती है सेलिंग अपॉर्चुनिटीज। वहीं पे अगर देखेंगे मिलता है आपको इसका ब्रेकआउट प्राइस ऊपर सस्टेन करता है तो आपको मिल सकती है बाइंग अपॉर्चुनिटीज। ध्यान यहाँ पे ये भी रखना है कि आपको यहाँ पे ट्वेंटी फ़र्स्ट के डे हाई का भी ब्रेकआउट मिलेगा, तो यहाँ पे डे हाई के ब्रेकआउट वाली स्ट्रेटजी भी आपके लिए काम करती हुई दिखाई देगी, आपके फेवर में रह सकती है। अब ऊपर की तरफ हमारे क्या लेवल होने वाले हैं, नीचे की तरफ क्या लेवल होने वाले हैं, इनका डिस्कशन कर लेते हैं हम पिवट पॉइंट की मदद से। यहाँ पे आप देखेंगे अगर bank nifty में आपको एक पॉजिटिव मोमेंटम देखने को मिला, ऐसी स्थिति में जो हमें पहला रेजिस्टेंस नजर आ रहा है ये 36,451 पे नजर आ रहा है। अगर मार्केट ने इसका ब्रेकआउट दे दिया जो हमें दूसरा रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है 36,585 पे नजर आ रहा है। अगर मार्केट ने इसका भी ब्रेकआउट दे दिया जो हमें तीसरा रेजिस्टेंस नजर आ रहा है ये 36,719 पे नजर आ रहा है। वहीं पे बात करेंगे bank nifty में अगर आपको देखने को मिला नेगेटिव मोमेंटम, ऐसी स्थिति में जो हमें पहला सपोर्ट नजर आ रहा है 36,000 पे नजर आ रहा है, जो कि मैं आपके साथ डिस्कस कर ही चुका हूं। अगर मार्केट ने इसका भी ब्रेकडाउन दिया जो हमें दूसरा सपोर्ट नजर आ रहा है, दूसरा सपोर्ट बताने से पहले मैं आपको बता दूं किसी भी तरह का ना तो कोई बाय रिकमेंडेशन है ना ही कोई सेलिंग रिकमेंडेशन है, ये जस्ट educational पर्पज से बनाई गई एनालिसिस वीडियो है। इन्वेस्ट करने से पहले आपको अपनी रिसर्च करनी है, अपने इन्वेस्टर की सलाह लेनी है, क्योंकि प्रॉफिट भी आपका होने वाला है, लॉस की जिम्मेदारी भी आपको अपने आप लेनी है। तो आप देखेंगे यहाँ पे हमें जो दूसरा सपोर्ट नजर आ रहा है ये 35,836 पे नजर आ रहा है। अगर मार्केट ने इसका भी ब्रेकडाउन दे दिया जो हमें तीसरा सपोर्ट नजर आ रहा है ये 35,695 पे हमें तीसरा सपोर्ट यहाँ पे देखने को मिल रहा है। अब एक नजर हम ऑप्शन चेन पे भी डाल लेते हैं। यहाँ पे आप देखेंगे 28 जुलाई की हमने एक्सपायरी सिलेक्ट कर रखी है। कॉल की साइड हम देखने वाले हैं रेजिस्टेंस को, पुट की साइड हम देखने वाले हैं सपोर्ट को। रेजिस्टेंस की बात करेंगे तो 36,500 पे एक रेजिस्टेंस नजर आ रहा है, जहां पे आप देखेंगे 9.6 लाख का आपको यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट दिखाई दे रहा है। अगर मार्केट ने आपको इसका ब्रेकआउट दे दिया फिर आप देखेंगे 37,000 पे, जहां पे आपको 11.1 लाख का यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट दिखाई दे रहा है। ये दोनों लेवल आपके साथ डिस्कस किए गए हैं। वहीं पे अगर सपोर्ट की बात करें तो 36,000 पे एक सपोर्ट नजर आ रहा है, जहां पे आप देखेंगे 12.1 लाख का आपको यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट दिखाई दे रहा है। ये भी लेवल आपके साथ डिस्कस किया गया है। पहले एक मजबूत रेजिस्टेंस बना हुआ था, अब ये एक मजबूत सपोर्ट की तरह आपको काम करता हुआ दिखाई देगा। अगर आपको इसका ब्रेकडाउन मिलता है उसके बाद जो हमें सपोर्ट नजर आ रहा है 35,500 पे, जहां पे आप देखेंगे 12 लाख का आपको यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट दिखाई दे रहा है।
दोस्तों, अगर आप अपनी नॉलेज इंक्रीज करना चाहते हैं तो आप हमारी Website पे विजिट कर सकते हैं। Website का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप जाके चार्ट पैटर्न्स और कैंडलस्टिक पैटर्न्स से रिलेटेड कंटेंट जाके देखिए, आपको वीडियोस भी मिल जाएगी, आर्टिकल भी मिल जाएंगे। जाइए और अपनी नॉलेज को इंक्रीज कीजिए। फिलहाल इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिएगा, इससे आपको आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सकेंगे। फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे कंटेंट के साथ। Thank you.